दोस्तों, आज मैं siccin पार्ट थ्री को एक्सप्लेन करूंगी और ये मूवी पिछले दो मूवी से काफ़ी हद तक डिफरेंट है। इसमें एक बहुत ही बेहतरीन लव स्टोरी दिखाई गया है जो कि ना दुनिया की किसी भी रूल्स को नहीं मानता, ना ही इस दुनिया की और ना ही आफ्टर लाइफ की। और ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ, इसके लिए तो आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। And trust me you will loved it. लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना और मुझे इंस्टाग्राम में ज़रूर फॉलो कीजिए, the link is in the description box. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मूवी की शुरुआत में हमें एक औरत दिखाई जाती है जो कि ना किसी चीज़ से डर से नींद से उठ जाती है और एक कमरे में जाते ही उसे ये भयानक नज़ारा दिखाई देती है। और फिर सीन शिफ्ट होता है जहां हमें एक आदमी दिखाई जाती है सेदत, जो एक डायरी में अपने बारे में लिखकर बताता है कि ये कहानी है मेरी बहन कादिर और उसकी हस्बैंड ओरहान के बारे में, जो कि ना मेरे बेस्ट फ्रेंड भी है। कादिर और ओरहान एक दूसरे से बहुत प्यार करती थी और ओरहान की ये बेइंतहा प्यार की वजह से कुछ ऐसा हुआ जो कि ना मैं सात साल बाद भी नहीं भुला पाया। तो कहानी शुरू होती है ओरहान की फैक्ट्री दिखा के और वहाँ सेदत भी काम किया करता था। यहाँ पर एक आदमी सिगरेट पी रहा था, लेकिन ये कोयले का फैक्ट्री होता है जहाँ सिगरेट पीना डेंजरस है। तो ओरहान ये देखकर गुस्सा करता है और उसे काम से निकल देता है। वो आदमी माफी मांगता है और कहता है कि उसके ऊपर बहुत सारे लोन्स है जो वो काम के बिना नहीं चुका सकता। फिर हमें ओरहान और कादिर की कुछ पल दिखाई जाती है जहां वो दोनों एक पेड़ के नीचे जाके बैठता है क्योंकि ये दोनों इस पेड़ को अपने लिए लकी मानता है। जहां कादिर ओरहान को खुशखबरी देती है कि शायद वो दोनों बहुत ही जल्द मॉम डैड बनने वाले हैं। और भाई वो आदमी जिसको ओरहान ने काम से निकल दिया था वो सुसाइड कर लेता है। अगले दिन उस आदमी की बीबी उस फैक्ट्री में आके बहुत रोती है और ओरहान को श्राप देती है कि जल्दी तुम्हारी किस्मत भी इस मिट्टी की तरह काली होने वाली है और इससे ओरहान दुखी होकर वहां से चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ सेदत कादिर को हॉस्पिटल चेकअप के लिए लेकर जाता है और उस घर में सेदत का बेटा मेहमद भी होता है। उसकी माँ यानी कि सेदत की वाइफ अभी इस दुनिया में नहीं है। इसी दौरान ओरहान का कॉल आता है सेदत के पास और फोन पे बात करते समय एक ट्रक आके उस कार को टक्कर मार देती है और अब इन लोगों के साथ शुरू होती है असली डरावनी चीजें। उस एक्सीडेंट के बाद तीन महीने बीत चुकी थी और सेदत हमसे अपने डायरी में एक बात शेयर करता है। वो कहता है कि मैं अपनी ज़िंदगी में तीन चीज़ों से सबसे ज़्यादा डरी थी और जिसको मैं याद भी नहीं करना चाहता। पहले मेरे बीवी का गुजर जाना, दूसरा, एक्सीडेंट से पहले मेरे बेटे का वो शब्द कि डैडी मुझे बचाओ। और तीसरा, मेरे ज़िंदगी का वो एक हफ्ता जब मैंने उन सब डरावनी चीज़ों को देखा और महसूस किया जो मैं कभी नहीं भूल सकता। और फिर सीन शिफ्ट होता है कादिर की तरफ, जो अभी सोकर उठी थी, लेकिन उसे रोशनी से काफ़ी तकलीफ होती है। तो ओरान जाके सब लाइट्स बुझा देता है और कहता है कि एक्सीडेंट की वजह से तुम्हारी याददाश्त चली गई है, लेकिन जल्दी ही तुम्हें सब याद आ जाएगा। और उधर हम देखते हैं कि एक्सीडेंट की वजह से मेहमद पैरालाइज्ड हो गया था और सेदात अपने बीबी के कब्र पे जाके बहुत रोता है कि उसने अपने बच्चे का ख्याल नहीं रख पाया। घर वापस आने के समय वो ओरान के घर के सामने रुकता है, लेकिन ओरान उससे कोई बात नहीं करता क्योंकि इन सब के लिए ओरान सेदात को कसूरवार मानता है। लेकिन गौर करने की बात यह है कि कादिर तो ठीक थी, बल्कि सेदत का बेटा मेहमद पैरालाइज्ड हो गया था, तो ओरान क्यों सेदत से नाराज था? इसका आंसर आपको आखिर में मिलेगा। तो उसी दिन रात में सेदत को अपने घर में जमीन के ऊपर कुछ अजीब से लिखावट लिखा हुआ दिखाई देता है और ये था उस हफ्ते का पहला दिन, यानी कि मंडे। और उधर कादे नींद से उठकर एक दरवाजे के सामने आती है, जहाँ वो खुद को ही एक डिमोनिक अवतार में देखती है और डर से चिल्ला देती है। तो ओरान आके उसे संभाल लेता है और कहता है कि उस दरवाजे को कभी मत खोलना। फिर ओरान जाके कोई विधि करता है और अपने घर के चारों ओर एक सफेद चीज से लाइन बना देता है। देखकर ऐसा लगता है कि वो किसी चीज को घर के अंदर आने से रोकना चाहता है। अगले दिन सुबह ओरहान और सेदात एक दूसरे से बात नहीं करता है। और दूसरी तरफ हमें ओरहान की पेरेंट्स दिखाई जाती है, जहां उसकी माँ कहती है कि मैं एक मिशन पे हूँ, मुझे ओरहान के पास जाके उसे बचाना है क्योंकि कादिर मेरे बच्चे को मरवा देगी। एक्चुअली यहाँ पर ओरहान की माता पिता को उन दोनों की शादी मंजूर नहीं थी। और उधर कादिर को अपने घर में फिर से खुद की डिमोनिक अवतार दिखाई देती है, तो वो डर से ऊपर आके तोड़ फोड़ करने लगती है। फिर ओरान आके उसे संभाल लेता है, लेकिन ओरान को अचानक किसी का आहट सुनाई देता है, तो वो नीचे आके खिड़की के बाहर देखता है तो उसे अपनी माँ और अपने आप को एक डिमोनिक अवतार में दिखाई देती है, लेकिन वो बिना कुछ रिएक्ट किए खिड़की बंद कर देता है। फिर ओरान बाहर जाके एक बकरे को मार के कुछ तंत्र मंत्र करता है और वहीं पर से सेदत गुजर रहा था, तो वो ओरान को देखकर बात करने की कोशिश करता है, लेकिन ओरान गुस्सा करके उसे अपने फैमिली से दूर रहने के लिए कह देता है। उसके बाद ओरान घर के अंदर आके कादिर की फोटो के साथ कुछ तंत्र मंत्र करता है और अब मंगलवार से शुरू होती है असल डरावनी चीजें। उस दिन रात में सेदत को एक सपना आता है जहाँ वो अपने माँ को अपने बेटे की व्हील चेयर पर बैठी हुई दिखती है और जब वो पलटती है तो उसकी फेस एक शैतान में बदल जाती है और साइड से कादिर चिल्लाते हुए आती है। फिर सेदत डर से जाग जाता है, लेकिन उस कमरे में जाकर देखता है कि वो व्हीलचेयर और सारा सामान बिखरी पड़ी हुई है।
फिर अगले दिन बुधवार की सुबह सेदत ओरान से बात करने की कोशिश करता है तो ओरान गुस्सा हो जाता है और कहता है कि तुमने हमसे हमारा जिंदगी छीन लिया, मेरे कादिर मुझसे छीन लिया। और सेदत कहता है कि वो मेरी भी बहन थी। और दोस्तों मुझे यहाँ पर कुछ कुछ समझ में आ गया था, लेकिन सस्पेंस बनाते हुए आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। और सेदत अपने घर में मेहमत को ड्राइंग सिखा रहा था। उसी दौरान डोर बेल बजता है तो सेदत खोलने के लिए जाता है, लेकिन बाहर कोई नहीं होता। फिर घर के अंदर आके देखता है कि मेहमत वॉल पर कुछ अजीब सा ड्राइंग बना रहा है खड़ा होकर। ये सब देखकर वो बहुत ज्यादा डर जाता है। वहीं दूसरी तरफ ओरान अपने माँ बाबा की तस्वीर पर कुछ काला जादू सा करता है और उनके घर जाके उसे एक शीशे के पीछे छुपा देता है। और अब ये किस लिए था ये हमें बाद में पता चलेगा। फिर हमें सेदत की घर दिखाई जाती है, जहाँ सेदत बाहर आके सिगरेट पी रहा था। तभी उसकी माँ आके कहती है कि वैसल एक प्रीस्ट है और तुम्हें उसके पास जाना चाहिए। लेकिन सेदत गुस्सा करके घर के अंदर चला जाता है, पर वो देखता है कि उसकी माँ तो घर के अंदर ही बैठी हुई है। फिर हमें ओरान का घर दिखाई जाती है, जहाँ कादिर को ओरान घर के बाहर से आवाज लगाता है और कादिर ओरान के साथ उस लकी ट्री के सामने पहुंच जाती है, लेकिन ओरान अचानक गायब हो जाता है, जहाँ कादिर को ओरान की ये भयानक नज़ारा दिखाई देती है। पर ये सब एक सपना था और ये सब कुछ एक ही रात में यानी कि वेडनेसडे में ही घट रहा था। फिर अगले दिन सुबह थर्सडे में सेदत का दोस्त कहता है कि ये सब कुछ शैतानों का किया धारा है और मेरे बीवी को भी ये सब कुछ दिखता था। फिर वो प्रीस्ट वेसल का जिक्र करता है और सेदत फाइनली मान जाता है जाने के लिए। और उसी रात घर पे कादिर अपने पुरानी ड्रेस पहनकर ओरान को दिखाती है। भले ही उसे कुछ याद नहीं था, लेकिन वो मान गया था कि ओरान उससे बहुत प्यार करती है और जो है बस यही है। फिर ओरान कादिर का बहुत ख्याल रखता है, उसे नहलाता है, प्यार से उसकी बाल भी बनाता है। देखने में ऐसा लग रहा था कि सब कुछ ठीक हो गया है या फिर सब कुछ बिगड़ गया है। फिर उधर सेदत मेहमत को लेकर प्रीस्ट वेसल के घर पहुंचता है, जहां प्रीस्ट पहले से ही उन लोगों का नाम जानता था। वो कहता है कि तुम्हें सुनने में अजीब लगेगा, लेकिन उन्होंने पहले से ही मुझे तुम्हारे बारे में बता दिया था। फिर वो प्रीस्ट कहता है कि इस दुनिया में चार तरह के जीव होते हैं, इंसान, एंजल्स, शैतान और जीन्स। यहाँ पर तुम और तुम्हारे बच्चे जीन्स के कब्जे में हैं। वो जिन तुम लोगों को इसलिए परेशान कर रहा है ताकि तुम मुझ तक पहुंच पाओ। वो जीन्स तुमसे कोई काम करवाना चाहता है और अब ये कौन सा काम है और क्यों करवाना चाहता है, इसके लिए मुझे किसी की मदद चाहिए होगा। तो तुम दोनों कल दोपहर को आ जाना। फिर उसी दिन रात ओरान के पेरेंट्स के घर दिखाई जाती है, जहाँ उसकी माँ उस फोटो को काट के कमोड में फ्लैश कर देती है। अब फ्राइडे की सुबह ओरान बहुत खुश होता है और सेदत को डिनर पे इनवाइट करता है और कहता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, और हम सब पहले जैसे रहने लगेंगे। फिर दोपहर को सेदत उस प्रिस्ट के घर जाता है जहाँ पहले से ही एक औरत बैठी हुई थी और ये वही औरत है जो कि ना फिल्म की शुरुआत में दिखाई गया था। वो मेहमत के अंदर बसी जिन से बात करती है और उसे सब कुछ समझ में आ जाता है और प्रिस्ट को भी सब कुछ समझ में आ गया था। फिर प्रिस्ट सेदत से कहता है कि तुम्हें एक टास्क परफॉर्म करना है। तुम हर रोज एक घर के सामने जाते हो जहाँ तुम्हें एंट्री नहीं मिलती, यानी कि ओरहान के घर। तुम्हें उस घर में जाके ऐसा ही एक एम्यूलेट दिखेगा, उसको जलाना है और तुम्हें बहुत सी डरावनी चीजें दिखाई देगी, लेकिन तुम्हें डरना नहीं है। आज रात बारह बजे तक तुम्हें मेहमत के रूम में ही रुकना है क्योंकि जिन्स खुद तुम्हें इशारा देगी जाने के लिए। और उधर ओरहान की माँ को जिन्स पोजेस कर लेता है और वो एक पत्थर लाके उसके पिता को मार देता है और ओरहान नींद से जाग जाता है। फिर डर से ओरहान घर पे कॉल लगाता है तो उसकी माँ रोते हुए कहता है कि उन्होंने तुम्हारे पिता को मार डाला और अब वो मुझे भी मार डालेगा। तो ओरहान फौरन अपने घर पहुंचता है जहां उसे अपने पिता मरी हुई मिलती है और बाहर गार्डन में उसकी माँ भी मरी हुई मिलती है। और उधर सेदत को जीन्स अपने माँ के रूप में आके बताती है कि जाओ जाके कादिर को बचाओ। तो सेदत निकल जाता है ओरहान के घर की तरफ। घर के अंदर पहुंचते ही कादिर ओरहान को देखती रहती है, लेकिन सेदत मानो कादिर को देख ही नहीं पा रहा। फिर सेदत उस कमरे के पास जाता है जहां ओरहान ने कादिर को जाने से मना किया था। उस कमरे के अंदर जाते ही सेदत को बहुत गंदी स्मेल आता है और उस कमरे के नज़ारा देखकर सेदत चौंक जाता है क्योंकि वहाँ काला जादू करने का सामान और एक डेड बॉडी रखा हुआ था। वहाँ कादिर भी उसका पीछा करते हुए उस कमरे में आ जाती है और उस डेड बॉडी को देखकर सेदत चौंक जाता है क्योंकि वो था उसकी बहन कादिर की डेड बॉडी और उसके ऊपर एक एम्यूलेट रखा हुआ था जिसको वो जला देता है। और तभी उस कमरे में मौजूद कादिर की शक्ल बदल जाती है और दूसरी दुनिया की काली शक्ति आके उसे अपने साथ लेकर जाती है। और तभी ओरहान आके कहता है कि ये तुमने क्या कर दिया। और दोस्तों अब खुलते हैं असली राज। असल में एक्सीडेंट के दौरान ही कादिर की मौत हो गई थी, लेकिन ओरहान को ये नामंजूर था, इसलिए वो कादिर की बॉडी को लेकर आता है और काला जादू की मदद से जिन से एक डील करता है। वो कहता है कि मुझे मेरे कादिर लौटा दो और उसके बदले में जो चाहे ले लो। तो जीन्स ने कादिर को तो लौटा दिया, लेकिन वो कादिर नहीं था बल्कि उनकी बच्ची कादिर के रूप में था, इसलिए उसे लाइट से प्रॉब्लम होती थी और उसके पास कोई याददाश्त भी नहीं था। वो अंधेरी दुनिया से थी और उसे यहाँ पर रहने में तकलीफ हो रही थी।
तो जीन्स ने अपने बच्ची को वापस मांगा, लेकिन ओरान ने देने से इनकार कर दिया। इसलिए जीन्स ने सेदत और मेहमत को सताने लगे थे ताकि वो उस प्रीस्ट के पास जाए और ये टास्क पूरा कर पाए। भाई ओरान जो अपने घर के बाहर सफेद लाइन खींच रहा था वो इसलिए ताकि जीन्स को अंदर आने से रोक पाए। और घर के अंदर कादिर को जो अपनी ही डिमोनिक अवतार दिखाई दी थी वो खुद जीन था। जीन्स ने ओरहान को बहुत वार्निंग भी दिया था उन लोगों के बच्चे लौटाने के लिए, इसलिए ओरहान ने अपनी माँ बाबा के ऊपर भी काला जादू किया था उन लोगों को जीन्स से बचाने के लिए, लेकिन आखिर में उन लोगों को जीन्स ने मार डाला। फिर हमें दिखाई जाता है कि ओरहान ने कादिर की याद में ये शहर छोड़ दिया। फिर उधर दो हफ्ते बाद मेहमत भी ठीक हो गया था और सेदत भी बहुत खुश था, लेकिन वो अभी तक अपनी बहन और अपनी दोस्त के साथ जो कुछ भी हुआ था वो नहीं भुला पाया। और फिर सीन शिफ्ट होता है जहां हमें ओरहान दिखाई जाती है कहीं पर बैठी हुई और पीछे प्रेयर्स हो रहा था। ये सीन बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ से siccin 6 की स्टोरी कंटिन्यू होगा। लेकिन अगली बार हम मिलते हैं siccin 4 के एक्सप्लेनेशन वीडियो के साथ। तब तक टाटा।